Hello everyone, welcome to our YouTube channel Decoding Sports. तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि एडमिशन से रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स आएंगे मैं आपको अपडेट कर दूंगा चैनल पे, ठीक है। तो अभी आपका L N C P Lakshmibai national college of physical education जो कि त्रिवेंद्रम में है, केरला में, उसका बी पी एड कोर्स और एम पी एस कोर्स का एडमिशन मतलब आवेदन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। आज के वीडियो में आपको मैं डिटेल बताऊंगा क्या उसका एडमिशन क्राइटेरिया है और बाकी डिटेल्स दूंगा, और ये भी साथ साथ बताऊंगा आपको किसके लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो कैसे करेंगे, एप्लीकेशन फ़ीस कितना है, कब तक लास्ट डेट है, सब कुछ इसी वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मैं हूं अभी Lakshmibai national college of physical education की ऑफिशियल वेबसाइट पर। इस वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुला हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर लिख रहा है Sai L N C P is a national college under the aegis of sports authority of India and is affiliated to university of Kerala. मतलब केरला यूनिवर्सिटी से ही एफिलिएशन है इसका। यहाँ पर दोस्तों दो कोर्स कराया जाता है, बी पी एड कराया जाता है चार साल का, ठीक है, आफ्टर ट्वेल्थ, जिसमें सत्तर सीटें हैं, और दूसरा कराया जाता है M P S for P G students, ठीक है, यहाँ पे पच्चीस सीटें हैं। बाकी M Phil P H D अलग अलग कोर्सेज भी कराई जाती हैं। अब आते हैं नीचे जो आपको बताना है अपडेट। आप देख सकते हैं यहाँ पर admission twenty twenty three twenty twenty four notification by university of Kerala, prospectus. Prospectus में सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो आप इसको डाउनलोड करके यहाँ से पढ़ लीजिएगा। फीस शेड्यूल के बारे में जानना तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा, और अप्लाई ऑनलाइन के लिए आपको इस पर क्लिक करके अप्लाई करना है। तो पहले आपको मैं प्रोस्पेक्टस खोल के बताता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पता होना चाहिए। तो चलिए हम प्रोस्पेक्टस के लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड कर लिया है। अब क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें बताता हूँ आपको एक एक करके। आप देख सकते हैं कोर्सेस ऑफर्ड लिखा हुआ है, बी पी एड फोर ईयर का आपका यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है। एडमिशन का रिगार्डिंग देखिए यहाँ से इन्फॉर्मेशन आपका दिया गया है। The college is co educational and admit students from all over India and abroad, ठीक है। बी पी एड का हम मेनली बात करेंगे, चार साल का जो कराया था आफ्टर ट्वेल्थ, सत्तर सीटें हैं जिसमें से अट्ठाईस सीटें गर्ल्स के लिए रिजर्व्ड हैं। अब यहाँ पर बताया गया दोस्तों एप्लीकेशन फॉर एडमिशन, आपको आवेदन करने के लिए अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को अभी उसमें अटेस्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। आगे पता चल जाएगा क्या क्या लगेगा, और फॉर्म को भरने के लिए आपको लगेगा हज़ार रुपये, ठीक है, मतलब वन थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करना पड़ेगा। कैसे करना है आपको मैं बता दूंगा। Online application will open from fifteenth of May, मतलब पंद्रह मई से लेकर पंद्रह जून तक पूरा एक महीने का समय दिया गया है आपको इसको अप्लाई करने के लिए, ठीक है।
और आगे नीचे बताता हूँ आपको क्या क्या दिया गया है। देखिए, अगर आपको एम पी एस कोर्स का देना है तो आपका ट्रायल कब होगा? चार और पाँच जुलाई को होगा। अगर आपको बी पी एड का देना है तो छः और आठ जुलाई को आपका जो भी प्रोसेस है एडमिशन का सब इसी में होगा, ठीक है, छः से आठ जुलाई तक। कहाँ कहाँ होगा आपका एडमिशन टेस्ट? तीन जगह पे होगा। एक होगा आपका LNCPE Thiruvananthapuram में, दूसरा होगा L N I P N E R C Guwahati में जो कि असम में है, और तीसरा आप दे सकते हैं एल एन आई पी ग्वालियर में। तो ये तीन जगह पर आप अपना सब चीज़ प्रोसेस जो है दे सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं आपको LNCPE Thiruvananthapuram जाना पड़ेगा उतना दूर। देख सकते हैं आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पे जमा करना पड़ेगा। बाकी मैं फॉर्म बताऊँगा जब तब आपको और क्लियर कर दूंगा अच्छे से। नीचे आते हैं पेज नंबर सेवनटीन पे आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन दिया गया है जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए आप सीट्स यहाँ पर दिखा रहा है आपको क्लियरली। फोर्टी टू मेन के लिए, वुमेन के लिए ट्वेंटी एट, टोटल सेवेंटी सीट्स है। अब सिलेक्शन क्राइटेरिया जो सभी बच्चों के मन में डाउट था कि सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, तो अभी आपको दिखा दे रहा हूँ क्लियरली। रिटन टेस्ट होगा आपका पचास नंबर का, ठीक है। अब रिटन टेस्ट में क्या क्या आएगा? A written test consisting of fifty multiple choice questions, मतलब पचास एम सी क्यू क्वेश्चंस आएंगे। टॉपिक्स कौन कौन से? जनरल इंग्लिश आएगा, जनरल नॉलेज आएगा, स्पोर्ट्स एंड प्रोफेशनल एप्टीट्यूड आएगा, सेल बी कंडक्टेड, मतलब पचास एम सी क्यू क्वेश्चंस आएंगे इंग्लिश के, जीके के और स्पोर्ट्स और प्रोफेशनल एप्टीट्यूड, मतलब थोड़ा सा रीजनिंग मैथमेटिकल वाला। The duration of the test shall be one hour, एक घंटे का आपको टाइम मिलेगा पचास क्वेश्चन को करने के लिए। Candidates who do not score a minimum of twenty marks shall not be eligible for further testing. जो कैंडिडेट पचास में से मिनिमम बीस नंबर भी नहीं ला पाएगा उसको आगे के प्रोसेस के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, ठीक है, वहीं पे वो बाहर हो जाएगा। दूसरे आते हैं दूसरे प्रोसेस पे, तो दूसरा, दूसरा प्रोसेस है आपका physical fitness test, AFER youth fitness test, जिसमें छः आइटम्स होते हैं, ये आपके कराया जाएगा तीस मार्क्स, ठीक है। इसके नॉर्म्स दिए गए हैं नीचे प्रोस्पेक्टस में, आप देख लीजिएगा कि कितना करने पे कितना स्कोर मिलेगा। तीस नंबर का इसका वेटेज है आपका फिजिकल टेस्ट का, पचास हमारा रिटर्न का हो गया था। पुलअप्स होगा बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए flexed arm hang curls, flex leg situps, shuttle run, standing broad jump, fifty yard dash और सिक्स हंड्रेड यार्ड रन। तो ये सब आफर टेस्ट आपको कराया जाएगा जिसका वेटेज रहेगा तीस परसेंट। तो अब तक हमने बात कर लिया, फिफ्टी परसेंट का रिटर्न हो गया, तीस परसेंट का फिजिकल टेस्ट हो गया, बचा कितना हमारा बीस परसेंट और बच गया। अब बीस परसेंट में हमारा स्पोर्ट्स प्रोफिशिएंसी टेस्ट, मतलब आपका गेम जो भी है उसका आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं, जो होगा आपका दस नंबर का, ठीक है। अब कौन कौन से गेम से दे सकते हैं, आपके मन में डाउट ये आएगा। तो यहाँ पे लिखा गया है a test in the skills of one game और sport of the candidates choice out of the game sports include in the schedule of S G F I. जो भी एस जी एफ आई में होता है गेम्स, उन उन गेम्स में आप स्किल टेस्ट दे सकते हैं।
ठीक है, बाकी और अच्छे से प्रोस्पेक्टस को पढ़ लीजिएगा एक बार डाउनलोड करके। तो हमारा कितना हो गया, हमारा नब्बे परसेंट हो गया, बचा दस परसेंट, तो दस परसेंट जो बचा उसका होगा हमारा स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट। आपको ओरिजिनल स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट जब भी आप जाएंगे जहाँ पर देने एग्जाम, वहाँ पर आपको दिखाना पड़ेगा। तो कुल हमारे सौ नंबर का मेरिट बनेगा, पचास रिटर्न हो गया, तीस फिजिकल हो गया, दस नंबर का स्किल टेस्ट हो गया, दस नंबर का स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट मार्क्स हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, a candidate should score at least forty five percent in the selection test, forty five out of hundred marks. मतलब आपको मिनिमम पैंतालीस लाना पड़ेगा, पैंतालीस या उससे ज़्यादा, फोर्टी फाइव या उससे ज़्यादा, मिनिमम सौ में से। Medium of instruction and examination, the medium of instruction examination the course will be English. जो भी आपका कोर्स है वो इंग्लिश में पढ़ाया पढ़ाया जाता है वहाँ पे। ठीक है, तो ये सब हो गया आपको अपडेट जो भी प्रोस्पेक्टस में था। और आपको जानना है जो भी इस कॉलेज के बारे में तो आप प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करके देख लीजिएगा। अब ले चलता हूँ मैं आपको कि कैसे इस कॉलेज के लिए आपको अप्लाई करना है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करता हूँ मैं, ये ऑनलाइन लिंक पर क्लिक करना है। तो आप जैसे ही अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ डायरेक्टली ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। Application for admission, course detail आप भर दीजिएगा, जो भी कोर्स में आपको अप्लाई करना है यहाँ से। चॉइस सेंटर भर दीजिएगा, जो भी आपका गेम है इसमें डाल दीजिएगा। ठीक है, पर्सनल डिटेल्स फिल कर दीजिएगा, ये सब आपका कॉमन चीज़ है, आप खुद कर लेंगे, कुछ बताना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर देखिए अगर आपका कोई कास्ट सर्टिफिकेट हो यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, जहाँ से आपका कॉन्टैक्ट हो सके, फादर्स नेम, ये सब बेसिक डिटेल्स है, इतना तो भर लेंगे। यहाँ पर आपको एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा, यहाँ साइज़ का ध्यान दीजिएगा। ठीक है, कोशिश करेंगे लैपटॉप से अपलोड करें तो अच्छा हो जाता है बिना प्रॉब्लम के। यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। यहाँ पर आपको दोस्तों अपना टेंथ का बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ठीक है, बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो क्लास टेंथ का मार्कशीट भी आप अपलोड कर सकते हैं। बातें नीचे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो रिजल्ट आ चुके हैं तो आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी डाल दीजिएगा, यहाँ जो भी मार्क्स मिले हैं। ठीक है, यहाँ मार्कशीट आप अपलोड कर दीजिएगा, डिजी लॉकर वाला है, ठीक है, तो उसको अपलोड कर सकते हैं आप। अब आते हैं नीचे अपीयरिंग, अपीयर्ड, अगर आपका रिजल्ट आ गया तो अपीयर्ड में कर दीजिएगा। ठीक है, रिजल्ट नहीं आया तो अपीयरिंग में कुछ भी करके भर दीजिएगा जो भी आपके मार्क्स आए हैं। मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। Sports achievement mention one only the highest achievement, आपके पास जो भी एक स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट को लगाना है हाईएस्ट लेवल ऑफ अचीवमेंट, दिया गया ऑप्शन में से टिक करके आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, सर्टिफिकेट को भी। अब आते ही नीचे, अब बात करते हैं पेमेंट की। तो आपको एक हज़ार रुपये पेमेंट करना है। कहाँ करना है आपको? इस बैंक अकाउंट नंबर में करना है। यहाँ पर आपको क्यू आर कोड दिया गया है। ठीक है, पेमेंट करने के बाद आपको उसका प्रॉपर डिटेल यहाँ पर पूरा फिल करके पेमेंट स्क्रीनशॉट के साथ फॉर्म को यहाँ पे टिक करके जमा कर देना है, ठीक है। यहाँ आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जमा हो जाएगा। यही था, सिंपल सा प्रोसेस है, बस आपको पता होना चाहिए कि कब का फॉर्म आ रहा है, बाकी कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है। फॉर्म भरना बहुत ही आसानी से हो जाएगा आपसे, तो कर लीजिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत आएगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसका मैं रिप्लाई दे दूंगा। और ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। That was all about today's video. See you in the next video. Bye bye.